तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इम नाम वाली लड़कियां कैसी होती हैं, सुभाव के छित्र में इम नाम वाली लड़कियां कैसी होती हैं, केरियर के छित्र में इम नाम वाली लड़कियां कैसी होती हैं, नेचर कैसा होता है और उसी के साथ इम ना वाली लड़किया निभा पाती है या फिर नहीं आज की वीडियो में हम जो मित्रो बाते आपको बताएंगे वो बाते आप लोगों को एम नाम वाली लड़कियों के बारे में बताएंगे कैसी होती है एम नाम वाली लड़किया वो चाहे इनका प्यार के बारे में आप जानन होना चाहिए और हिंदी वर्ड माला में यानि की मा अच्छर से स्टार्ट होना चाहिए बस आप लोगों को जो बाते हम आज की वीडियों बताएंगे वह आपके जीवन में लगने वाली हैं जो जो बाते आप लोगों को बताएंगे संपूर जानकारी बिल्कुल सटीक निकलेगी क्योंकि जोयति सास्त्र के जरिये हम आपके नाम को कल रिसर्च किया और तब जाकर आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि आपका नाम क्या है और आपकी नाम की रासी क्या है और उसी के सासाथ एम नाम वाली लड़क कि होचोष. तूड़ा सा सरमिली हैं वो भी प्यार के मामले में क्योंकि यह प्यार तो कर लेंगी लेकिन बता नहीं पाएंगी ये शरमाती हैं प्यारके छेतर यानि कि एमनावली लड़कियों के जो मालिक होते हैं या फिर एमनावली लड़कों के जो मालिक होते हैं वो होते हैं सूरी भगवान और सूरी भगवान जो है इनके रासी के मालिक होते हैं और इनके रासी का जो तत्त होता है वो होता है अगनी तत्त अब हम बात करेंगे कि एमनावली लड़किया कैसे होती हैं दुमित्रों एमनावली लड़किया जो प्यार के छेत में थोड़ा सा सरमीली होती हैं उसी के साथ एमनावली लड़कियों के अंदर जो खुबी होती है अपने रिष्टों के प्रती काफी ज्यादा अच्छी होती है यह अपने रिष्ट रिष्टे को बहुत ही बरकरार रखना चाहती हैं अच्छे से अपने रिष्टे को समझती हैं और रिष्टों के प्रत्य बहुत ही यह जो है अच्छे से चलती हैं लेकिन कभी कभी जो है कुछ लोग इनको गलत कहते हैं और गलत बातों पर जो है इन्हें बहुत जल्दी गु इनका मन करता है कि हम सोतंत्र रहें, सोतंत्र घूमें, सोतंत्र टहलें, बाहर जाकर बिजनेस करें, बाहर नौकरी करें, घर के कामों में जो है, एमनाम वाली लड़कियों को इंट्रेस नहीं होता है, क्योंकि एमनाम वाली लड़किया थोड़ा बाहर के कामों में ज्यादा ह उसके सासाथ अगर हम इनके सुभाव के बारे में बात करें तो एम नाम वाले जितनी भी लड़किया हैं एक्स्टोलोजी कहते हैं ऐसे लोग सुभाव से बड़े ही प्यारे होते हैं और सबकी मदद करने वाले होते हैं एम नाम वाले लोग जो है और उसके सासाथ ये लोगो साथ देते हैं एमनाम वाले लोग और सब की मदद करने के लिए ये हमेसा तैयार रहती हैं जितनी भी एमनाम वाले लड escol von और ये लोग इतने सौल होते हैं अपने दिल के और अपने रिस्ते को जो है इतने अच्छे से निभाती हैं एमनाम वाले वली लड़की वो चाहे इनका रिस्ता फिर प्यार का हो या फिर परिवारिक रिस्ता हो इनका क्योंकि एम नाम वली लड़किया जो चीज ठान लेती हैं उसको करके मानती हैं अक्सर यह ज्यादा ठानती नहीं लेकिन जो ठान लेती हैं उसको करके मानती हैं क्योंकि मित्रो ए इनकी सची बाते पसंद आती हैं इनको जो सच होता है वही पसंद आता है एमनावले लड़कियों को अगर इनसे जूट एक बार बोल दिया आप लोगों ने और इनका दिल एक बार अगर आप लोगों ने तोड़ दिया और फिर आप चाहे हजार बार कोसित करिएगा एक बार आपको अगर दिल से निकाल दिया एमनाम वाली लड़कियों ने तो आपको दुबारा उस जगा पर नहीं बैठाएंगी एमनावली लड़किया थोड़ा सची होती हैं दिल की थोड़ा साप होती हैं और ये अपना हर कदम जो है थोड़ा सोच समझ कर आगे बढ़ाती हैं जो काम करती हैं तो उसमें जो थोड़ा सा प्लानिंग करती हैं एमनावली लड़किया थोड़ा प्लान के साथ जो ही काम करत नहीं हो या फिर फैसबा लेना हो जल्दबाजी नहीं करती हैं एमनावली में वहिती हों जो बदलाओ आने का इन्तजार होती हैं यह सोयम बदलाओ लाने का यकीन रखती यानि कि जो करना चाहती ₧ Annie के दम Pas चु key को लेके यादा सोचती लेती हैं यह सोच लेती हैं उसे करके ही मानती। एमनाम वली लड़कियों के साथ जो लड़का रहता है या पिर जो लोग रहते हैं उनको ये लोग सुतंत्र कराने की कोसित करते हैं क्योंकि ये खुद भी सुतंत्र होते हैं और दूसरों को भी सुतंत्र रहने का मौका देते हैं और उनको मोटिवेट करते हैं एमनाम वाली जितनी भी लड़किया होती हैं ये लोगों को यह भी कहती हैं कि आप अपने काम करें और बिजनेस को आगे ले जाएं या फिर जो आप करें ये मोटिवेशन के लिए भी काफी अच्छी होती हैं एमनाम वाली लड़कियां क्योंकि ये लोगों के बारे में अच लेकिन अपने काम और कर्येर के प्रति काफी गंभीर भी रहती हैं हालांकि कई बार इन लोगों को महनत का फल थोड़ा देरी से मिलता है कुछ भी पाने के लिए इन्हें महनत तो करनी पड़ती है लेकिन जब इनकी महनत रंग लाती है तो कई लोगों को ये पीछे छोड़ देती हैं ये लड़कियां उसकी साथ जैसे कि हम में कुछ अच्छाईयां होती है वैसे कि कुछ बुराईयां भी होती है एमनावली लड़कियों में हाँ एक बुराई होती है एमनावले लड़कियों के बारे में जो आपको सुनना चाहिए एमनावले जो जितने भी लोग होती हैं इनकी अंदर कुछ अच्छी क्वाल्टी होती है वहीं इनकी एक कमी भी होती है वो होता है इनका गुसा वैसे तो यह अधिक तर समय सांतर रहती हैं लेकिन लाइब को खुब इंजॉय करती हैं लेकिन जब इन्हें गुसा आ तो इनका सामना करना थोड़ा मुश्किल का काम हो जाता है जी हां गलत बातों में इन्हें बहुत ही जल्दी गुस्सा आ जाता है और गुस्से में ये सामने वाले की बिल्कुल भी नहीं सुनती है हालां कि जितनी जल्दी इन्हें गुस्सा आता है उतनी जल्दी ही गुस्सा असान तो हो जाता है इसके अलावा यह लोग जो सुभाव से ज़्यादा इमोसिनल होती है यह लड़किया अगर किसी की छोटी-मोटी बात सुन लेती है तो यह अपने दिल पर लगा लेती है वैसे तो गुस्से में थोड़ा सा आगे होती है यह तो मैं भी कहूँगा लेकिन गुस्सा ये गलत बातों पर होती हैं अच्छे बातों पर नहीं क्योंकि कभी-कभी लोग इनसे जूट बोल देते हैं उसके चलते जो है ये लोग गुस्सा हो जाते हैं अगर प्यार की बात करें तो इनका जो प्यार होता है थोड़ा सा सरमीला होता है इमोशनल होता है वैसे तो ये मिलनसार होते हैं लेकिन अपनी फिलिंग सामने वाले को कहने में कापी ज़्यादा संकोज करती हैं जिस वज़ा से प्यार में अपनी और से पहल करना इनके लिए थोड़ा सा मुश्किल का काम बन जाता है लेकिन अगर एक बार ये जो है किसी के रिष्टे में पढ़ जाती हैं या फिर उनसे प्यार कर लेती हैं तो अपने पार्टनर से हर बात जो है करती हैं लोगों से जो है जिनसे ये प्यार करती हैं फिर अपना जो इनका लब है उन लोगों से ये अपनी बाते फिर छिपा नहीं पाती है अपने साथी को सारी बाते बता देती हैं यानि इनका विश्वास तोड़ दोगे तो आप लोग इनको दुबारा अगर जीतने की जब कोसित करेंगे तो जीत नहीं पाएंगे विश्वास अगर तोड़ दिया इमनाम वाली लड़कियों के साथ तो कभी भी आप उस जगा पर नहीं जा पाएंगे जिस जगा पर आप लोगो ती बैठा कर रखी थी कैसे लगी वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएगा कमेंट में जैसे निदे और उस लिखेगा